आप सभी मीठे मीठे स्नेही भाई बहनों को ओम शांति। बेहद के बाप के बच्चों को ओम शांति। सर्वशक्ति मान बेहद के बाप को ओम शांति। आज तेरह मई 2022 के ईश्वरीय महावाक्य हैं। बाबा की ज्ञान मुरली में <clears throat> हम ज्ञान सागर के महावाक्यों को सुनेंगे। किसी एक महावाक्य को धारण करने के लिए उसका मनन चिंतन करेंगे। यह भी एक तरह का बाबा के साथ चलते फिरते योग करना है। आइए मुरली के महावाक्यों में बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप ने रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा है। तुम ब्राह्मण इस यज्ञ की संभाल करने वाले हो, इसलिए तुम्हें पवित्र जरूर रहना है। प्रश्न में बाबा के मुरली का है, अंत समय में बाप किन बच्चों को सहायता देते हैं? उत्तर में बाबा ने कहा, जो अच्छी रीति सर्विस करते हैं उन्हें अंत में जब बहुत आफतें आएंगी उस समय सहायता मिलेगी। ज़रूर जो बाप की मददगार बने बाप उन्हें मदद करेंगे। सहयोगी आत्मा रहेगी, सिर्फ खुद का सहयोग नहीं, सर्वात्माओं के कल्याणार्थ आपको मनसा वाचा कर्मणा शुद्धि रखनी है, तब तो फिर वो सर्वशक्तिमान आपकी मदद करेगा, है ना। तो इस तरह से आप मददगार बने तो बाप भी आपकी मदद करेंगे उन बच्चों की। प्रश्न है, वंडरफुल मुखड़ा कौन सा है, उसका यादगार किस रूप में है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन और बहुत ही अच्छा बाबा के आज मुरली का प्रश्न है। उत्तर में बाबा ने कहा, शिव बाबा जैसे अपना मुखड़ा नहीं, वह जब इस मुखड़े का आधार लेते हैं तो यह हो जाता है वंडरफुल मुखड़ा। इसलिए तुम बच्चे सम्मुख मुखड़ा देखने के लिए आते हो। इसका यादगार रुंडमाला में मुखड़ा दिखाते हैं। फिर भक्ति में क्या किया, रुंडमाला में मुखड़ा दिखाते। गीत है कितना मीठा कितना प्यारा। ओम शांति। बेहद का बाप कहते हैं, मैं एक ही बार पाँच हजार वर्ष बाद बच्चों का मुखड़ा देखता हूँ। बाप को अपना मुखड़ा तो है नहीं, शिव बाबा भी पुराने शरीर का लोन लेते हैं तो तुम बाप दादा दोनों का मुखड़ा देखते हो, तब कहते हैं बाप दादा का यादगार, याद प्यार स्वीकार हो। हाँ? अब रुंडमाला बच्चों ने देखी है, उनमें मुखड़ा दिखलाते हैं, रुंडमाला बनाई जाती है तो शिव शिव बाबा का भी ऐसे मुखड़ा देखेंगे। यह कोई को पता नहीं है कि शिव बाबा भी आकर शरीर का लोन लेते हैं। शिव बाबा इस ब्रह्मा मुख से बोलते हैं, तो यह उनका मुख हो गया ना। इस समय एक ही बार बाप आकर बच्चों का मुखड़ा देखते हैं। बच्चे जानते हैं शिव बाबा ने यह मुखड़ा किराए पर लोन लिया हुआ है। ऐसे बाप को अपना मकान किराए पर देने से कितना फायदा होता है। मकान कौन से मकान की बात हो रही है? शरीर रूपी मकान की, है ना। तो मकान किसका किराए पर लिया है? ब्रह्मा बाबा का। लिया किसने है? स्वयं ईश्वर ने। वाह, तो मकान किराए पर देने से कितना फायदा होता है। पहले पहले इनके कान सुनते हैं, भल फट से तुम सुनते हो, परंतु तो भी सबसे नजदीक इनके कान हैं। किनके? ब्रह्मा बाबा के, जिनका मकान उधार लिया है ना, इनके कान बहुत नजदीक हैं। तुम्हारी आत्मा तो दूर बैठी है ना, आत्मा कान द्वारा सुनेगी तो थोड़ा फर्क रहता है। तुम बच्चे यहाँ आते हो सम्मुख मुखड़ा देखने, यह है वंडरफुल मुखड़ा। बाबा एक एक शब्दों में कितने रत्न छुपाकर मुरली के महावाक्यों में हम बच्चों को सुनाते हैं, तो ज़रूर बहुत ध्यान से सुनना है मुरली और उसे समझना है, है ना। तो यह है वंडरफुल मुखड़ा। बाबा कहते हैं शिवरात्रि मनाते हैं तो ज़रूर शिव बाबा जो निराकार है वह यहाँ आकर प्रवेश करते हैं, तो उनका भी यह भारत देश हुआ। भारत है अविनाशी परम पिता परमात्मा का बर्थ प्लेस, परंतु उनका बर्थ अन्य मनुष्यों सहृदय नहीं है। हुँ? सादृश्य जैसे और मनुष्यों का है ना, वैसा परमात्मा का सादृश्य नहीं है। बाकी सब मनुष्य क्या करते हैं? कोख से जन्म लेते हैं, और ये मुख वंशावली कहलाते हैं ना, ब्राह्मण अडॉप्टेड बच्चे जो बाबा के हैं, और यह अवतरित होते हैं। आत्मा इस शरीर में अवतरण लेकर के इनके मुख द्वारा बर्थ होता है ना। तो इस तरह से बाबा समझाते हैं कि मेरा जो है ना बर्थ अन्य मनुष्यों सदृश नहीं है। स्वयं कहते हैं मैं आकर इनमें प्रवेश करता हूँ और फिर बच्चों को ज्ञान सुनाता हूँ, मैं आता हूँ, यहाँ रहता नहीं हूँ, है ना।
और ज्ञान सुनाने आता हूँ और सभी आत्माओं का अपना अपना शरीर है, मेरा कोई शरीर नहीं है। शिव का हमेशा लिंग रूप दिखाएँगे, रुद्र यज्ञ जब रचते हैं तो मिट्टी के गोल गोल लिंग बनाते हैं, सालिग्राम छोटे छोटे बनाते हैं, शिवलिंग बड़ा बनाते हैं। वास्तव में छोटे बड़े हैं नहीं, सिर्फ दिखाने के लिए कि वह बाप है, वह बच्चों बच्चे हैं। पूजा भी दोनों की अलग अलग करते हैं, समझते भी हैं वह शिव है, वह सालिग्राम है। ऐसे तो नहीं कहते सभी शिव ही शिव हैं, नहीं, शिवलिंग बड़ा बनाते हैं और सालिग्राम छोटे छोटे बनाते हैं। ये सब बच्चे हैं उनके साथ। बाबा ने समझाया है इन सालिग्रामों की पूजा क्यों करते हैं, क्योंकि तुम सब आत्माएँ हो ना, तुम इस शरीर के साथ भारत को श्रेष्ठाचारी बना रहे हो। शिव बाबा की श्रीमत सालिग्राम ले रहे हैं, यह भी ज्ञान यज्ञ रचा हुआ है। रुद्र शिव बाबा का, शिव बाबा बोलते हैं, सालिग्राम भी बोलते हैं। यह अमर कथा सत्यनारायण की कथा है। मनुष्य को नर से नारायण बनाते हैं, सबसे ऊंच पूजा उनकी हुई ना। आत्मा कोई बहुत बड़ी नहीं है। बिंदु बाबा कहते हैं बिल्कुल बिंदी मिसल है, उनमें कितना नॉलेज है। कहते हैं बाल के नोक से भी कई गुना सूक्ष्म आत्मा है, है ना। तो जरा सोचिए, जब आत्मा चौरासी के पार्ट में लेकर के इतना पार्ट बजा सकती है, तो वो एवर प्योर रहने वाला परम पिता परमात्मा में कितना ना नॉलेज होगा। वो है ही ज्ञान सागर, नॉलेजफुल ट्रुथ, है ना। God is one, God is truth. तो उसके पास कितना ना शक्ति होगी जब हम आत्मा में चौरासी का पार्ट बजाने की शक्ति होती है तो, है ना। जरा यह सब बातों को समझना है बुद्धि से। बाबा कहते हैं आत्मा कोई बहुत बड़ी थोड़ी ना है, बिल्कुल बिंदी मिसल है और उसमें इतना सारा नॉलेज, कितना पार्ट भरा हुआ है। इतनी छोटी सी आत्मा कहती है मैं शरीर में प्रवेश कर पार्ट बजाता हूँ। शरीर कितना बड़ा है, आत्मा थोड़े ना बड़ी छोटी होती है ना। और आत्मा थोड़े ना हार्ट में, हैंड्स में कहीं भी फिक्स हो जाती है दूसरे जन्म में, वो तो है ही अकाल तख्त विराजमान है ना। सबका काल, जिसका कोई काल नहीं है उसे आत्मा कहते हैं। आत्मा अविनाशी है, है ना। और अकाल तख्त प्रकृति की कुटिया है, यहाँ विराजमान होती है ना आत्मा सबके शरीर में। तो यही बात बाबा समझा रहे हैं कि शरीर में आत्मा प्रवेश होने से छोटेपन से ही पाठ बजाने लग पड़ती है। आत्मा जैसे ही जीव को धारण करती है, शरीर को लेती है, वैसे ही क्या करती है, माँ के गर्भ में भी जब फिफ्थ सिक्स मंथ में जब आत्मा जाती है, तब से ही तो फिर उसमें मूवमेंट शुरू होती है है ना? उसके पहले तो नहीं होता, उसके पहले तो बनावटी चलती रहती है थोड़ी थोड़ी, लेकिन मूवमेंट तो जब तक आत्मा धा नहीं ले लेती शरीर को, तब तक नहीं मूवमेंट होती है ना? तो कहते भी हैं ना चेकअप के समय कि अब अंश आ गया है ना, ऐसे बोलते हैं ना। तो यह सब बातें बाबा देखिए कितनी सूक्ष्म रीति से समझाते हैं। बाबा कहते हैं अविनाशी पाठ किसे मिला हुआ है आत्मा को, और वह जैसे ही आती है छोटेपन से ही पाठ बजाने लग जाती है। अनादि अनादि अविनाशी पाठ मिला हुआ है। शरीर तो जड़ है, इसीलिए जड़ जड़ी भूत कहते हैं, है ना। शरीर जड़ है, आत्मा जब शरीर छोड़ देती है तो फिर शरीर के साथ कुछ भी करो, है ना, कुछ भी करो, उसे चीरो फाड़ो जलाओ मारो काटो, कुछ भी, वो वो आ कहाँ, आवाज़ कहाँ आती है, कष्ट कहाँ होता है। तो आत्मा इस शरीर के द्वारा सब कुछ करती है ना, चाहे वो कष्ट में हो और चाहे सुखमय हो, तो आत्मा शरीर के द्वारा है और दोनों एक दूसरे के बिना कुछ भी नहीं है। तो इस तरह बाप कहते हैं कि शरीर तो जड़ है, उनमें जब चैतन्य आत्मा प्रवेश करती है उसके बाद गर्भ में सजाएं खाने लगती है। सजाएं भी कैसे खाती है? भिन्न भिन्न शरीर धारण कर। आज बाबा ने यह भी क्लियर किया है, सजाएं सजाएं काफ़ी समय से गर्भ जेल में सुनते आ रहे हैं, तो किस तरह की सजाएं बाबा कह रहे हैं, भिन्न भिन्न शरीर धारण करती है ना कोख में। तो जिस जिसको जिस रूप से दुख दिया है तो वह साक्षात्कार कराते करते जाते हैं, दंड मिलता जाता है, त्राही त्राही करते हैं, इसलिए गर्भ जेल कहते हैं। ड्रामा कैसे अच्छा बना हुआ है, कितना पाठ बजाते हैं। आत्मा अंजाम वायदा करती है, मैं कभी पाप नहीं करूंगी। इतनी छोटी आत्मा को कितना विनाशी पाठ मिला हुआ है। चौरासी जन्मों का पाठ बजाकर फिर रिपीट करते हैं। वंडर है ना। यह बाप बैठ समझाते हैं, बच्चे भी समझते हैं, यह तो यथार्थ बात है। इतनी छोटी बिंदी में कितना पाठ है। <clears throat> आत्मा का बहुतों को साक्षात्कार होता है, गाते भी हैं, आत्मा स्टार है जो इस प्रकृति के बीच में रहती है। कितना पार्ट बजाती है, इसको कहा जाता है कुदरत। कुदरत का खेल कहते हैं ना, कुदरत। तुम तो जानते हो हम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, कितना पार्ट बजाते हैं, हमको बाबा आकर समझाते हैं। कितनी ऊंच नॉलेज है दुनिया में, कोई को यह नॉलेज नहीं है। यह भी तो मनुष्य था ना। इनमें अब बाप ने प्रवेश किया है, किसमें? ब्रह्मा बाबा में। ऐसे नहीं कि गुरु गोसाई का चेला होगा, उससे रिद्धि सिद्धि सीखे हैं। कोई कोई समझते हैं गुरु का वरदान अथवा गुरु की शक्ति मिली हुई है। यह तो बातें ही न्यारी हैं। सम्मुख सुनने से तुमको बहुत मजा आता है, जानते हो? हमको बाबा सम्मुख समझा रहे हैं। बाबा भी इतना छोटा है जितना हम आत्मा छोटे हैं। उनको कहा जाता है परम पिता परमात्मा, परम माना सुप्रीम। परे ते परे परम धाम में रहने वाले, परे ते परे तुम बच्चे भी रहते हो। बाप कितनी महीन बातें सुनाते हैं, शुरू आत्म थोड़े ही समझाते थे। हाँ, बाबा कहते शुरुआत में थोड़े ही समझाते थे, दिन प्रतिदिन तुम बच्चों को कितनी गंभीर नॉलेज मिलती रहती है। कौन देते हैं? ऊंचते ऊंच भगवान। वह आकर कहते हैं बच्चे आत्मा कैसे ऑर्गन्स द्वारा बात करती है, कहते भी हैं वो प्रकृति के बीच चमकती है, परंतु सिर्फ कहने मात्र कहते हैं। कितनी बुद्धि किसकी बुद्धि में नहीं आता है, किसको यह नॉलेज है नहीं जो समझावे। तुम्हारे में भी यह बातें बहुत कम समझते हैं, जो समझते हैं <clears throat> वह अच्छी रीति फिर धारण करते हैं और फिर धारण कराते हैं। कई कई तो फिर आत्मा को देखना चाहते हैं। अगर योग में बैठते हैं तो योग में यदि वो पॉइंट, वो बिंदु, वो सब नहीं दिखाई दिया तो किसी किसी का हेडेक भी हो जाता है। किसी किसी को तो आ, बहुत मुश्किल पड़ती है, अनकम्फर्ट फील करते हैं, क्योंकि जब वो प्रकृति के बीच में एक देखना चाहते हैं चक्र को। अब बाबा कहते हैं ये भी नंबरवार अनुसार सभी थोड़े समझते, सबका अलग-अलग समझने का तरीका है। अब इस त्रिनेत्र को, इस दिव्य दृष्टि को, इस दिव्य चक्षु को, ज्ञान चक्षु को सिर्फ और सिर्फ समझना है, देख तो सकते नहीं हैं। उस परमपिता परमात्मा को भी नहीं देख सकते जो परे ते परे है। हम परे ते परे रहने वाले हैं, इधर आकर ड्रामा शरीर को लेकर बजाते हैं। तो सिर्फ आपको उसे समझना है, निश्चय करना है कि मैं आत्मा हूँ, बुद्धि से बाप को देखना है, है ना। तो यह सब बातें बाबा समझाते हैं महीनता से। बाबा कहते हैं कि इसको यह नॉलेज नहीं है जो समझावे, है ना। तो जो समझते हैं वह अच्छी रीति फिर धारण करते हैं और फिर धारण कराते भी हैं, अर्थात वर्णन करते हैं। परम पिता परमात्मा कहते हो तो पिता से ज़रूर वर्षा मिलना चाहिए ना, स्वर्ग के मालिक होने चाहिए। उन्हों को ज़रूर बाप से स्वर्ग का वर्षा मिला होगा। कहाँ वर्षा दिया? क्या सतयुग में दिया?
ज़रूर पास्ट के कर्म हैं। अभी तुम कर्मों की थ्योरी को समझते हो, तुमको बाबा ऐसे कर्म सिखलाते हैं जिससे तुम ऐसे बन सकते हो। जब तुम ब्रह्मामुख वंशावली बने हो, तब शिव बाबा ब्रह्मामुख से तुमको यह नॉलेज सुनाते हैं। कितना रात दिन का फर्क है, कितना घोर अंधियारा सा हो गया है। कोई भी बाप को जानते नहीं जिससे रोशनी मिले। कहते हैं हम एक्टर्स पार्ट बजाने आए हैं इस कर्म क्षेत्र पर, परंतु हम कौन हैं, हमारा बाबा कौन है, कुछ भी पता नहीं। सृष्टि चक्र कैसे फिरता है कुछ भी नहीं जानते। गाया भी हुआ है, अहिल्याएं, कुब्जाएं, गणिकाएं जो हैं उनको आकर पढ़ाते हैं। प्रदर्शनी में बहुत बड़े बड़े आदमी भी आते हैं, परंतु उनकी तकदीर में है नहीं। बाप है ही गरीब निवास, सौ से मुश्किल कोई एक साहूकार निकलेगा, सो भी ऊंच पद पाने का पुरुषार्थ कोई विरला ही करते हैं। तुम हो गरीब। अब बाबा ने कितने बार कहा, जो नौ लाख है, नौ लाख आने वाले हैं ना, तो इतनी करोड़ आत्माओं में से वो नौ लाखों को चुनना, तो आप यदि परसेंटेज निकालें तो माइनस में जाएगा। कितना प्योर करना है, सेम वैसे ही जैसे आजकल आरओ लगाते हैं घर में, तो जो वेस्टेज वाटर होता है वो वाटर बिल्कुल नॉन स्टॉप गिरता है, और जो प्यूरीफाई वाटर जाता है अंदर वो डब्बे में इकट्ठा होता है, तो वो ड्रॉप ड्रॉप गिरता है, रात रात भर में वो कुछ एक लीटर इकट्ठा करता है। तो ऐसे ही जो यहाँ नौ लाख बिल्कुल एकदम प्योर है ना, जो कर्मातीत हैं, वो इतने में चुनना है। देखिए तो कितना मुश्किल है ना जजमेंट देना। तो बाबा कहते हैं सौ में से मुश्किल कोई साहूकार निकलेगा, जो ऊंच पद पाने का पुरुषार्थ कोई विरला ही करते हैं। तुम हो गरीब, माताओं के पास बहुत पैसे आदि थोड़े ही रहते हैं, कन्याओं के पास कहाँ से आए? वह तो फिर भी हाफ पार्टनर है, कन्या को तो कुछ भी नहीं मिलता है। वह वहाँ चली जाती हैं, हाफ पार्टनर बनती हैं, वर्षा नहीं ले सकती हैं, बच्चे तो फुल मालिक बन होते हैं। तो ऐसी कन्याओं को ही पहले पहले बाप अपना बनाते हैं, है ना। एक तो पढ़ाई की ब्रह्मचारी लाइफ है, गरीब हैं, पवित्र हैं, तीन चीज़ें बाबा ने की कौन कौन सी तीन चीज़ें काउंट कर पाई? एक तो पढ़ाई की ब्रह्मचारी लाइफ है, गरीब हैं, पवित्र हैं, इनकी ही पूजा होती है। कई कई बहनें दीदियाँ जो बाबा की सेवा में, विश्व सेवा में, इस शांति के स्थापना के कार्य में जो रूहानी आत्माएँ, रूहानी दीदियाँ हैं, वरिष्ठ दादियाँ हैं, थ्री रोज में भी उनके लौकिक माँ बाप उनको छोड़कर चले गए। तो सोचिए ज़रा कितनी पवित्र आत्माएँ हैं वो, है ना, कितनी शक्तिशाली पावरफुल बच्चे हैं। तो इनकी पूजा होती है। हैं सारी इस समय की बातें। इस समय तुम्हारी एक्ट चलती है जो फिर पूजी जाती है। शिव जयंती बिगर कृष्ण जयंती हो ना सके, है ना। शिवरात्रि पहले आती है ना, फिर कृष्ण जन्माष्टमी आती है। अब उसे भक्ति में कुछ का कुछ कह दिया। तो तुम जानते हो शिव जयंती फिर कृष्ण की, राम की जयंती, शिव जयंती से जगत अम्बा, जगत पिता का भी जन्म होता है। अब ब्रह्मा विष्णु शंकर जो रची है रचना, तो रचता बाप की रचना कब रची? जब बाबा आते हैं, है ना। तो शिव जयंती से जगत अम्बा, जगत पिता भी जन्म होता है ना। तो जरूर जगत का ही वर्षा मिलेगा ना। सारे जगत का मालिक तुम बनते हो। जगत माता है जगत की मालिक। जगत अम्बा का बहुत मेला लगता है, ब्रह्मा को इतना नहीं पूछते हैं, तो बाप माताओं को आगे रखते हैं। शिव शक्तियां माताओं को सबने ठोकरें मारी हैं, खास पतियों ने। यह तो पतियों का पति है, कन्याओं को समझाते हैं। यह जगत अम्बा की बच्चियां मास्टर जगत अम्बा हुई ना, यह बच्चियां भी माँ जैसे कार्य कर रही हैं। मम्मा मिसल तुम भी त्रिकालदर्शी हो, मेल फीमेल दोनों हैं, प्रवृत्ति मार्ग है ना, मेजोरिटी माताओं की है, नाम भी इन्हों का बाला है। ब्रह्मा का इतना बाला नहीं है। सार सिद्ध ब्राह्मण ब्रह्मा को पूजते हैं। दो प्रकार के ब्राह्मण होते हैं, एक सार सिद्ध और एक पुष्करणी। शास्त्र सुनाने वाले अलग होते हैं। यह सब बातें बाप बैठ समझाते हैं, कैसे यह चक्र फिरता है, कैसे मैं आता हूँ। वायदा तो है ना कि मैं फिर से पाँच हजार वर्ष बाद ज्ञान सुनाऊंगा, है ना, वर्ष के बाद फिर आऊंगा। तो गीत में भी है ना, जो पास्ट हो जाता है वो फिर भक्ति मार्ग में गाया जाता है। यह तो अनादि ड्रामा है, कभी शूट नहीं होता, इनका कोई आदि मध्य अंत नहीं है, चलता ही आता है। बाप आकर समझाते हैं यह ड्रामा कैसे चलता है। चौरासी जन्म तुमको ही भोगना पड़ता है, तुम ही ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय आदि वर्ण में आते हो। कोई इस जीवन में जो लौकिक संसार में इस यहाँ आकर के मनुष्यों ने बना दिए हैं, वो वर्ण नहीं। हम जब सोलह कला रहते हैं, तब हम क्या रहते हैं? देवता रहते हैं। फिर जब हम दो कला कम होते तो क्षत्रिय में आ जाते हैं ना? तो इस तरह बाप हमें कहते हैं, तुम ही इन चारों वर्णों में आते हो। फिर वैश्य शूद्र भी बनते हैं ना तो यह ड्रामा है। और हमारा जो अनादि स्वरूप है वो तो है ही पवित्र, प्योर, है ना? लेकिन जब हम आदि में आते हैं तो सतो से फिर सतो में आते, सतो प्रधान, है ना? फिर सतो रजो तमो में ऐसे आते हैं तो अभी तो सब तमो प्रधान है तो बाबा समझाते हैं कि तुम ही ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय आदि वर्ण में आते हो। शिव बाबा और ब्राह्मण दोनों को गुम कर दिया है। ब्रह्मा द्वारा तुम ब्राह्मण बनते हो, ब्राह्मण ही यज्ञ संभालते हैं, पतित तो यज्ञ की संभाल कर ना सकें। यज्ञ जब रचते हैं तो विकार में नहीं जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो विकार में, व्रत आदि रखते हैं तो विकार में नहीं जाते ना। तो यहाँ बाप यथार्थ समझा रहे हैं कि कुछ एक समय के लिए नहीं, है ना, इस एक जन्म के लिए। तो यात्रा पर भी विकार में नहीं जाते हैं। तुम हो रूहानी यात्रा पर तो विकार में जा नहीं सकते हो, नहीं तो विघ्न पड़ जाएगा। तुम्हारी है रूहानी यात्रा। बाबा कहते हैं, मैं आता हूँ तुम बच्चों को ले जाने, मच्छरों सा दृश्य ले जाऊँगा। वहाँ हम आत्माएँ रहती हैं, वह है परम धाम, जहाँ आत्माएँ निवास करती हैं। फिर हम आते हैं देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र बनते हैं। अभी फिर ब्राह्मण बने हैं, जो ब्राह्मण बनेगा वही स्वर्ग में चलेगा। वहाँ भी झूलों में झूलते हैं ना, वहाँ तो तुम रतन जड़ित झूलों में झूलेंगे। श्री कृष्ण का झूला कितना अच्छा श्रृंगारते हैं, उनके साथ सबका प्यार है। अब ना तो कृष्ण को किसी ने देखा होता, ना ही राधे को, और ना लक्ष्मी नारायण को, और ना देवी देवताओं को, किसी को भी, ना चाहे राम सीता को, किसी को। ये सब तो जो भासना है ना, कल्पनाएँ हैं ना, हमारे अंदर में उनके प्रति ऐसी भासना आती है कि वो ऐसे ऐसे होंगे, तो वो हम उस चित्र में चित्रण कर देते हैं उसका, है ना, क्योंकि वो मन मोहते हैं, क्योंकि उसमें वो भासना आती, क्योंकि वो निर्विकारी होते हैं ना, तो ऐसा सुंदर बनाते हैं कि उन्हें देखते रही, देखते ही रहो, है ना। तो कितना अच्छा श्रृंगारते हैं उनको, उनके साथ सबका प्यार है। बाबा कहते हैं, गाते हैं ना, भजो राधे गोविंद चलो वृंदावन।
अभी तुम प्रैक्टिकल में वहाँ चलने के लिए तैयार हो रहे हो। जानते हो हमारी मनोकामनाएँ पूरी होती हैं। अब यहाँ भी तो परमपिता परमात्मा जब हमें इस ज्ञान के द्वारा, इस दिव्य चक्षु के द्वारा जो हम देख पा रहे हैं दिव्य दृष्टि से वहाँ का सीन, तो वहाँ जा कर के तो वो भासना ख़त्म हो जाएगी, उसकी तो प्रारब्धि प्राप्ति होएगी। जो भी हम देख पा रहे हैं त्रिकालदर्शी बाबा ने हमें बनाया है, तो तीनों कालों का, चारों युगों का जो हम समझ पा रहे, तो इस संगम पर बैठ करके ज्ञान के द्वारा इस दिव्य दृष्टि से समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं ना। तो इस तरह बाप ने हमें चौरासी का चक्र कैसे स्वदर्शन चक्र घूमता है, कैसे घुमाना है, वह सब बातें हमें इस दिव्य ज्ञान से दी हैं। तो बाबा कहते हैं इस तरह से अभी तुम ईश्वरीय पुरी में चलते हो, है ना, तुम्हारी सभी कामनाएँ पूरी होती हैं। जानते हो बाबा सबको कैसे ले जाते हैं, मक्खन से बाल। बाप तुमको कोई तकलीफ भी नहीं देते हैं, कैसे सहज बादशाही देते हैं। बाप कहते हैं जहाँ चलना है उस अपनी कृष्णपुरी को याद करो। एक आंख में सुख धाम और एक आंख में शांति धाम, है ना। तो पहले पहले ज़रूर बाबा तुमको घर ले जाएगा, फिर वहाँ से भेज देंगे स्वर्ग में। अभी तुम श्री कृष्णपुरी में जा रहे हो वाया शांति धाम, डायरेक्ट कोई जा नहीं सकता। जैसे वाया दिल्ली जाना होता है ना, डायरेक्ट नहीं होता जाने का। तो अब समझते हो, वापस जाते हैं फिर आएंगे कृष्णपुरी में। हम श्रीमत पर चल रहे हैं तो बाप को याद करना है, पवित्र बनना है। यात्रा पर हमेशा पवित्र रहते हैं। जब हम भले भक्ति में भी यात्रा करते हैं तो भी कैसे रहते, पवित्र रहते हैं ना। मनसा से भी रहते हैं, वाचा से भी और कर्मणा से भी, है ना। कि किसी के लिए बुरा मत सुनो, तुम सोचो तुम कहाँ जा रहे हो, भगवान के पास, तो कैसे तुम बुरा भला किसी के बारे में सोच सकते हो, है ना। तो इस तरह से बाबा कहते हैं इसीलिए पवित्र ज़रूर रहना चाहिए। और पढ़ाई भी ब्रह्मचर्य में पढ़ते हैं, पवित्रता ज़रूर चाहिए। बाप फिर भी बच्चों को पुरुषार्थ कराते हैं। इस समय का पुरुषार्थ तुम्हारा कल्प कल्प का बन जाएगा। पुरुषार्थ तो करना चाहिए ना। यह स्कूल है बहुत बड़ा, जो ज़रूर पढ़ना चाहिए। भगवान खुद पढ़ाते हैं, एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए। मोस्ट वैल्यूबल पढ़ाई है यह। बाबा कभी मिस, बाबा भी कभी मिस नहीं करेगा। यहाँ तुम बच्चे सम्मुख खजाने से झोली भर सकते हो। जितना पढ़ेंगे उतना नशा चढ़ेगा, बंधन नहीं है तो फिर ठहर सकते हैं। परंतु माया ऐसी है जो बंधन में बांध देती है। बहुत हैं जिनको छुट्टी भी मिलती है। बाबा कहते हैं पूरा रिफ्रेश हो जाओ। बाहर जाने से फिर वह नशा नहीं रहता है। बहुतों को सिर्फ मुरली पढ़ने में भी नशा चढ़ जाता है।
देखिए, बाबा बहुत चतुर सुजान है, जानते सबके अंदर के हैं, लेकिन उन्हीं की जानेंगे जो बाबा को दिन रात याद करते हैं ना। ऐसे कैसे कर लेंगे, कैसे जानेंगे जो याद ही ना करता हो, है ना। तो जो उनसे जुड़ा है आत्मिक संबंध से, प्योरिटी के साथ, तो वो आपके भी जान लेता है मन की, है ना। तो बाबा कहते हैं इस तरह से किसी किसी को तो अंदर रहने पे होता है नशा, फिर बाहर जाते ही फुर्र हो जाता है। बहुतों को तो सिर्फ मुरली पढ़ने से भी नशा चढ़ा रहता है। बड़ी आफतें आनी है, मदद उनको मिलेगी जो मददगार बनेंगे। अच्छी रीति सर्विस करेंगे तो उनको अंत में सहायता भी तो मिलती है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, इतनी प्यारी मुरली सुनाने के लिए, हम बच्चों को अपना बनाने के लिए। भाग्य विधाता की संतान हम हो गए, सौभाग्यशाली हो गए। यही हमारा मनन चिंतन रहना चाहिए। भाग्य को कोसना नहीं चाहिए, भाग्य को चमकाना है तो श्रेष्ठ संकल्पों से खुद को भरपूर रखना है। धारणा के लिए मुख्य सार पहला बाबा ने कहा, पढ़ाई मोस्ट वैल्यूबल है, स्वयं भगवान पढ़ाते हैं, इसलिए एक दिन भी मिस नहीं करनी है। ज्ञान खजाने से रोज झोली भरनी है। दूसरा, यह पढ़ाई का समय है, यात्रा पर चल रहे हैं, रुद्र यज्ञ की संभाल करनी है, इसलिए पवित्र जरूर रहना है। किसी भी विकार के, किसी भी विकार के वश हो विघ्न नहीं डालना है। <clears throat> वरदान है, भाग्य विधाता बाप द्वारा मिले हुए भाग्य को बांटने और बढ़ाने वाले खुशनसीब भव। सबसे बड़ी खुशनसीबी यह है जो भाग्य विधाता बाप ने अपना बना लिया आत्मा को। दुनिया वाले तड़फते हैं कि भगवान की एक सेकंड भी नज़र पड़ जाए और आप सदा नैनों में समाये हुए हो। ये जो आँख में एक छोटा सा, देखिए ये पूरी आँख की जो बनावट है ना, वो इस आँख के प्रोटेक्शन के लिए है, लेकिन इस इतनी बड़ी आँख में सिर्फ जो वैल्यूबल है ना, वो एक जो छोटा सा वाइट कलर का डॉट है ना, सिर्फ उससे हम दुनिया देखते हैं। देखने वाली तो ये है, लेकिन इसमें वो पार्ट सिर्फ वैल्यूबल है, बाकी सब ये देखने के लिए है। हम्म, क्योंकि यदि सिर्फ वही पार्ट रख दें तो फिर ये देखने जैसी ना रहे। <laughs> तो कुछ ना कुछ है इस रचना में भी। तो इस तरह से और शरीर भी बाबा कहते हैं, शरीर की बनावट, शरीर की सुंदरता भी आपके कर्मों से ही आती है, है ना। तो इस तरह से बाबा कहते हैं, कहते हैं ना कि भगवान की नज़र पड़ जाए और आप सदा नैनों में समाये हुए हो, इसको कहा जाता है खुश नसीब, है ना। इस पे इठलाना चाहिए, इस पे इतराना चाहिए कि ईश्वर की नज़र हम पर पड़ी है और ईश्वर ने हमें अपना बनाया है, तो इस बात का गर्व होना चाहिए, है ना। भाग्य आपका वर्षा है, सारे कल्प में ऐसा भाग्य अभी ही मिलता है, तो भाग्य को बढ़ाते चलो। बढ़ाने का साधन है बांटना। जितना औरों को बांटेंगे अर्थात भाग्यवान बनाएंगे, उतना भाग्य बढ़ता जाएगा, है ना। दुआएं दो, दुआएं लो, ना बददुआ दो, ना बददुआ लो, है ना। तो सहयोग करो। ये आखुट खजाना बाबा ने दिया है, अपने भाग्य की लकीर की कलम दी है खींचने के लिए, तो खींचते चलो, खींचते चलो, खींचते चलो, है ना। आज का स्लोगन है, निर्विघ्न और एक रस स्थिति का अनुभव करना है तो एकाग्रता का अभ्यास बढ़ाओ। निर्विघ्न और एक रस स्थिति का अनुभव करना है तो एकाग्रता का अभ्यास बढ़ाओ। और एकाग्रता कब आएगी? जब आप निर्विकल्प नहीं बनते ना, आपको श्रेष्ठ संकल्पों से भरपूर होना है। तो जब हम अशरीरी होने का अभ्यास करेंगे तो हमारे अंदर में कंसंट्रेट, कंसंट्रेशन आएगा, है ना। तो हम शरीर ही रहेंगे तब हम परमात्मा के साथ में लगन लगा सकेंगे। शरीर को याद करेंगे तो शरीर एक स-, शरीर के संबंध ही याद आएंगे, रिश्ते नाते, नौकरी चाकरी, है ना, भौतिक साधन। लेकिन जब हम खुद को इन भौतिक सुख सुविधाओं से थोड़ा परे रखेंगे, जो है उसमें ही संतुष्ट रहेंगे, तो हम परमात्मा को याद कर पाएंगे हल्के होकर। लाइट बनना है ना, लाइट माना क्या, लाइट बनेंगे तब तो उड़ेंगे, लाइट होते भारी रहेंगे तो कैसे उड़ेंगे, है ना। यह सब बातें समझने की हैं। अच्छा, आप सभी का शुक्रिया, बाबा का और शुक्रिया। ओम शांति सभी को, गुड नाइट।